Hello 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 everyone, my name is Kumar Gaurav and welcome to our channel lets practice together. तो मेरा आवाज़ थोड़ा डिफरेंट लग सकता है क्योंकि लास्ट वन वीक से मुझे थोड़ा फ्लू हुआ हुआ था, पर हाँ अभी मैं बेटर हूँ। तो चलो क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं आज का। तो क्वेश्चन बोल रहा है सब string of length k with k minus one distinct elements. आपको एक स्ट्रिंग दिया हुआ है एस और एक इंटीजर दिया हुआ है के। बढ़िया। अब आपको क्या करना है ना, बहुत सारे सब स्ट्रिंग निकालने हैं लेंथ जिसका के हो, और आपको बताना है कि कितने सारे ऐसे सब स्ट्रिंग है जिसमें exactly k minus one distinct characters हैं। डिस्टिंक्ट का मतलब क्या होता है, अलग अलग, ठीक है। एग्जाम्पल देख लीजिए, ए बी सी सी, और यहाँ पे के का वैल्यू टू दिया हुआ है। तो दो लेंथ के कितने सारे सब स्ट्रिंग बनेंगे यहाँ पे, ए बी बनेंगे, बी सी बनेंगे एंड सी सी बनेंगे, तीन ही बनेंगे। अब इन तीन में से के माइनस वन मतलब वन, तो एक डिस्टिंक्ट कैरेक्टर होना चाहिए। ए बी में तो दो डिस्टिंक्ट कैरेक्टर है, ए और बी अलग अलग है, बी सी भी अलग अलग है, सी सी जो है इकलौता एक ऐसा सब स्ट्रिंग है जिसमें एक डिस्टिंक्ट कैरेक्टर है, इसलिए हमारा आउटपुट क्या होगा, वन होगा। तो हम लोगों को ये कैसे बनाना है ये सोचना है, ठीक है। तो देखो पहला हम लोग का क्या अप्रोच होगा, पहला तो सिंपल है ना कि हम लोग दो लूप बना करके कर सकते हैं, एक I equals to zero to N तक चलेगा और जे इक्वल्स टू जीरो से के तक चलेगा, वहीं तक हम लोग को चलाना है ना। तो हम लोग कैसे करेंगे वो, वो सोचो, जे इक्वल्स टू आई से जे इक्वल्स टू के तक, तो वहां पे ऑर्डर ऑफ लगभग एन स्क्वायर चला जाएगा क्योंकि आपको जो है ना दो बार लूप चल रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में बोला गया एक्सपेक्टेड time complexity आपसे order of length of S तक ही दिया हुआ है, मतलब कि आपको एक ही लूप में काम खत्म करना है। अब बताओ एक ही लूप में काम खत्म करना है तो हम लोग कैसे बनाएंगे, हम लोग का अप्रोच क्या होना चाहिए। तो सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस हम लोग बनाए हुए हैं, लेकिन हाँ यहाँ पे सबस्ट्रिंग कैलकुलेट नहीं करना था, हम लोगों को वहां पे चेक करना था कि हम लोगों का वो पैलिंड्रोम है या नहीं है, ऐसा कुछ था क्वेश्चंस, ठीक है, जो भी था। लेकिन हम लोगों ने एक कंसेप्ट डिस्कस किया था वहां पे, स्लाइडिंग विंडो का कंसेप्ट। तो यहाँ पे भी हम लोग सेम कंसेप्ट लगाएंगे और जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं छोटा सा ब्रीफली डिस्क्राइब कर देता हूँ। देखो जैसे कि हमारे पास ए बी और सी और सी दिया हुआ है, तो हम लोग दो इंडेक्स रखेंगे, एक रखेंगे आई को, एक रखेंगे जे को, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, आई को इंक्रीज करते हुए जाएंगे और हम लोग चेक करेंगे कि क्या मेरा जो आई है वो के लेंथ तक पहुंचा या नहीं पहुंचा है। तो जैसे ही के लेंथ तक पहुंच जाएगा तो देखो ए और बी जो है ये दो लेंथ बना दे रहे हैं, तो मेरा इस जगह पर बोल सकते हैं कि हम लोग का एक विंडो बन गया जे और आई का। तो अब जो है जे और आई साथ ही साथ चलेंगे ऐसे, तो जे कहाँ पे है, जे ए के पास है और बी आई के पास है। अब अगर हम आई को सी के पास लेके जाते हैं ना तो मेरा जे जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगा, बी के पास पहुंच जाएगा। समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि मेरा जे और आई जो है यही एक विंडो बना रहा है, इसी का लेंथ जो है वो के है। तो इससे क्या हो रहा है ना, हम लोग जिस भी पोजीशन पे जा रहे हैं, जिस भी इंडेक्स पे जा रहे हैं, अगर हम लोग जे को भी उसी के साथ साथ शिफ्ट करते हुए चले तो हम लोग के पास जो के लेंथ है हमेशा वो मेंटेन रहेगा। और फिर उसमें हम लोग चेक कर लेंगे कि हमारे पास कितने सारे जो कैरेक्टर्स है वो डिस्टिंक्ट है। अगर हम लोग को पता चल गया कि डिस्टिंक्ट है जितने के माइनस वन के बराबर है, इसका मतलब कि हमारा वो आंसर में काउंट हो जाएगा। बढ़िया। तो अब हम लोग कैसे निकालेंगे, तो डिस्टिंक्ट कैरेक्टर्स हम लोगों को क्या करना है, इसका मैप रखना है ना। तो हम लोग सिंपल सा एक मैप रख सकते हैं जिसमें हम लोग क्या करेंगे, उसके फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करके रखेंगे। तो हमारा जो लॉजिक होगा वो कितना सिंपल होगा वो देखो। हम लोग एक लूप चलाएंगे और ये आई और जे का कंसेप्ट I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या कर रहा है, एक सिंपल सा विंडो बना रहा है कि हम लोग जे को मूव करते हुए चलेंगे कब तक, जब तक हम लोगों को के लेंथ मेंटेन करके रखना हो तब तक, ठीक है। अब हम लोग उस लेंथ के बीच में, मतलब जब हम लोग आई और जे मेंटेन कर लिए, तब हम लोग क्या करेंगे, हर लूप में हर एक कैरेक्टर के लिए उसके फ्रीक्वेंसी को काउंट करेंगे कि ए कितना है, बी कितना है। अब हम लोग को यहाँ पता चल गया ए एक है, बी एक है, मतलब मैप में हम लोग इस दोनों को रख दिए। अब जब मैप में इस दोनों को रख दिए तब हम लोग सिंपली क्या करेंगे, मैप के लेंथ को देख लेंगे। मैप का लेंथ कितना है, दो, यहाँ पे लेंथ कितना मांग रहा है, के माइनस वन मांग रहा है, इसका मतलब कि ए बी जो है वो हमारे आंसर में काउंट नहीं होना चाहिए, है ना। चलो फटाफट कोड करते हैं, कोड करते हुए आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, नहीं समझ में आएगा तो हम लोग फिर से देख लेंगे। तो ये हो गया हमारा आंसर। आंसर में हम लोग को देखना है कि कितने सारे नंबर ऑफ सब स्ट्रिंग है जिसको हम लोगों को k minus one distinct characters available है, उसी को हम लोग को ऐड करना है, इंक्रीज करना है, जो भी हो। अब हम लोग दो ले रहे हैं, एक हो रहा है आई इक्वल्स टू जीरो, एक हो रहा है जे इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, क्योंकि हम लोग को पता है आई और जे दोनों एक ही जगह से शुरुआत करना है। और हम लोग क्या करेंगे ना, सिंपल सा एक अनऑर्डर्ड मैप ले लेते हैं। अनऑर्डर्ड मैप क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम लोग को जो मैपिंग रखना है ना, किसका, कैरेक्टर का, कि कितने कैरेक्टर्स जो है वो कितने बार आ रहे हैं, ठीक है। And let's call it MP. हम लोग क्या करते हैं, एक वाइल लूप भी ले सकते हो, एक काम करते हैं, एक फॉर लूप ले लेते हैं। जब फॉर लूप लेके तो यहाँ पे आई इक्वल्स टू जीरो यहाँ पे आप मेंशन नहीं भी कर सकते हो, आप क्या करो फॉर लूप में ही इनिशियलाइज कर लो, ठीक है, int I equals to zero, otherwise मैं सिंपल आई सेमीकॉलन लिख सकता था, ठीक है। आई is less than हमारा एस डॉट साइज, एस हमारा स्ट्रिंग दिया हुआ है यहाँ पे, एंड आई प्लस प्लस, ठीक है। तो ये हो गया मेरा मेन लूप, जो आई मेरा इंक्रीज होते हुए जाएगा। जे को कब इंक्रीज करना है, जब मेरा आई जो है वो के लेंथ से बड़ा हो जाए। के लेंथ तक हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आई हम लोग का जीरो और वन तक आ जाएगा, इसका मतलब कि अब से जो है हम लोग को के को जे को इंक्रीज करना है। तो हम लोग यहाँ पे एक बोल सकते हैं कि अगर मेरा आई प्लस वन जो है ना वो ग्रेटर देन या फिर इक्वल्स टू के हो जाए तो फिर हम लोगों को क्या करना है, जे को बढ़ाना है, ठीक है। उसके पहले हम लोग क्या करेंगे, हर एक में मैप में हम लोग उस कैरेक्टर को, मतलब हमारा एस का जो आई है ना उसको हम लोग इंक्रीज कर देंगे। तो अभी क्या हो गया, ए इक्वल्स टू वन हमारे मैप में चला गया। तो हम लोग बोल सकते हैं ए और उसके बगल में वन, ये चला गया हमारे मैप में। फिर गया नेक्स्ट, क्योंकि अभी तो मेरा I plus one greater than K हुआ नहीं है, तो मेरा next I equals to one गया, वन गया, फिर से मेरा मैप बढ़ा, मैप में क्या है बी है, तो मैं बोलूंगा बी, इसमें बी हो गया वन, बढ़िया। लेकिन ए और बी जैसे ही हो गया तो अभी क्या है, मेरा आई प्लस वन जो है one plus one two equals to two हो गया। के का वैल्यू क्या था, टू था, तो टू इक्वल्स टू टू हो गया। तब हम लोग को क्या चेक करना है कि क्या ये जो मैप में है ये क्या के माइनस वन के बराबर है डिस्टिंक्ट कैरेक्टर्स। तो मैं सिंपली यहाँ पे चेक करूंगा कि अगर मेरा मैप का जो साइज है ना, मैप का साइज क्या वो equals to equals to K minus one है। अगर के माइनस वन है तो हम लोग बोलेंगे आंसर को बढ़ा दो, मतलब उसको अपने आंसर में इंक्लूड कर लो। तो देखो हम लोग को सब स्ट्रिंग बनाने की जरूरत नहीं पड़ रही है, हम लोग यहीं से कैलकुलेट कर पा रहे हैं, ठीक है। और जब ये हो गया ना, जब ये काम हो गया तब हम लोग क्या करेंगे, तब हम लोग बोलेंगे कि ये जो पहले वाले था ना, जे कहाँ पे है, जे इक्वल्स टू जीरो है, तो जे इक्वल्स टू जीरो में जो था उसको हटा दो। तो हम लोग बोलेंगे अब क्या करो, मैप में चलो, जो भी एस के जे में था, जेथ इंडेक्स में था, उसको आप डिक्रीज कर दो, क्योंकि अब जो नेक्स्ट वाला इटरेशन होगा उसमें हम लोग को बीसी के साथ काम करना है, ए के साथ काम नहीं करना है। तो जब ए के साथ काम नहीं करना है तो हम लोगों ने क्या किया, इसको जीरो बना दिया।
लेकिन ये तो जीरो हुआ ना, हम लोगों को क्या साइज तो हम लोग चेक करें, तो जब जीरो आ रहा है तो हम लोग को ये पूरा का पूरा ही हटा देना है, इरेज कर देना है। तो उसके लिए भी आप एक कंडीशन डाल सकते हो क्या, कि अगर मेरा मैप का जो भी हम लोगों ने अभी डिलीट किया है, मतलब एस के जे को जो डिलीट किया, डिलीट करने के बाद क्या इसका वैल्यू जो है वो equals to equals to zero आ गया। अगर आ गया है ना तो सिंपल क्या करेंगे हम लोग, मैप से उसको इरेज कर देंगे। ठीक है, मैप से किसको इरेज करेंगे, जो भी हमारे एस के जेथ इंडेक्स में था। इतना समझ में आ गया। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जे को बढ़ा देंगे। यही तो हो गया, स्लाइड कर दिया ना। अब मेरा जे कहाँ है, बी के पास है, तो ए जीरो ये जो है पूरा ही डिलीट हो गया। फिर नेक्स्ट बार जब हम लोग आएंगे तो नेक्स्ट बार कहाँ पे आएंगे, सी के पास आएंगे, तो क्या हो जाएगा सी वन। फिर से मेरा जो आई प्लस वन वो greater than equal to K है, तो हम लोग क्या करेंगे, फिर से चेक करेंगे क्या के माइनस वन के बराबर है, नहीं है, कोई बात नहीं। क्या करो, एस ऑफ जे को डिक्रीज करो, जे क्या था, बी के पास था, इसको भी जीरो कर दिए। जैसे ही जीरो हो गया, बोल रहा है जीरो हो गया, इसको हटा दो, तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। बढ़िया। उसके बाद क्या कर रहे हैं, जे को फिर से बढ़ा रहे हैं। अब जे कहाँ पे, लास्ट वाले सी पे आया, क्या कर रहा है, c++ मतलब यहाँ पे टू हो गया, राइट, बढ़िया टू हो गया। उसके बाद हम लोग फिर से चेक कर रहे हैं, चेक करने के बाद हम लोग बोल रहे हैं अब बताओ मैप का साइज जो है के माइनस वन के बराबर है, बिल्कुल है, क्योंकि एक ही कैरेक्टर उसके अंदर में है, तो हम लोगों ने आंसर को बढ़ा दिया। उसके बाद कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो भी हो रहा है, क्योंकि हम लोग जो है आई जो है वो एस के साइज के बराबर पहुंच जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इस फॉर लूप के बाद सिंपल सा रिटर्न कर देंगे हमारे आंसर को। तो हम लोग कर देते हैं यहाँ पे रिटर्न हमारा आंसर, और बस आपको जो है वन आंसर में मिल जाएगा। चलिए कंपाइल एंड रन करके देखते हैं। I hope आपको समझ में आएगा, बहुत ही इजीली हम लोगों ने बना लिया इस क्वेश्चन को। तो देखिए कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग को वन आउटपुट मिला है, एक्सपेक्टेड भी वन था। Let's submit the code. तो बढ़िया, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है स्लाइडिंग विंडो कंसेप्ट। आप क्या करो, इस कंसेप्ट पे एक बार सर्च कर लो, जितने सारे अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस है ना, आप एक बार उसको खुद से बनाने का ट्राई करो, तब जाकर के आपको इस टॉपिक पे कमांड आएगा। चलिए कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.